नीलं धारन करने से पहले जान ले ये खास बाते इसलिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। नीलम धारन करने के बाद इसका प्रभाव बहुत ही तेजी से होता है। कि लभख 24 गंटे में ही असर दिखाना शुरू कर देता है। धारन करने वाले के लिए नीलम शुप हो जाए तो रंग से राजा बना देता है। और अगर ये अशुप प्रभाव देने लगे तो राजा को रंग बनाने में भी इसे देर नहीं लगती है। नीलम की इन ही शक्तियों के कारण जोतिष शास्तरी सला देते हैं कि नीलम धारन करने से पहले इसकी जाज जरूर कर ले। आपके लिए नीलम लखी है या नहीं? इसके लिए सामान्य से विदी ये है कि नीलम को सोते समय तक्ये के नीचे रग दे, सोते समय बुरे सपने नहीं आए, स्वास्त्य सामान्य रहे और चेहरे में कोई बदलाव नहीं हो, तो समझ लेना कि नीलम आपके लिए शुब है, इस वियस्क व्यक्ति को पाँच, साथ, Нौ अत्वा बारा रति का नीलम धारन करना चाहिए। इसे धारन करने से पहले शनी मंत्र ओम प्राम प्रीम प्रौवप सह शनिश्राय नमह मंत्र का जितना अधिक संभग हो जब करना चाहिए। नीलम धारन करने के लिए पुश्य, उत्तरभादरपत, चित्रा, स्वाती, धनिष्टा और शत्भीशा शुभनक्षत्र है। असली नीलम की पहचान अगर थोड़ी से समझ हो तो असली नीलम की पहचान आसानी से की जा सकती है। अच्छी क्वालिटी के नीलम को अगर दूद में डाल दिया जाए तो दूद का रंग नीला दिखता है। पानी से भरे काज के ग्लास में नीलम को रखे तो पानी की उपर नीली किरन दिखाई देती है। असली नीलं चमकीला और चिकना होता है, मोल के पंक के समान इसका रंग नीला होता है, ये पूरी तरह से पारदर्शी होता है, इसके उपर रोशनी डालने पर नीली आभार छिटकती है, इस आलेक में दी गई जानकारिया धार्मिक आस्थाओ और लौकिक मान्यताओ पर आधा सकते हैं, दोस्तों सब्सक्राइब करें हमारे चैनल भाग्यशाली टोटके को और बेल आइकन को दबाए, रोचक और भाग्यशाली टोटको से जुड़ी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए